Hello and welcome back KISHOR ENGLISH TEACHING CENTRE Triveniganj Supaul. आज हम लोग पैराग्राफ नंबर फाइव पढ़ने जा रहे हैं। Idea that have helped mankind का देखिए पैराग्राफ नंबर फाइव कहते हैं कि एज टू डाइवर्सिटी, जहाँ तक डाइवर्सिटी का सवाल है, ऑफ एंजॉयमेंट यानी आनंद की बात है। However the matter is otherwise, तो मैटर जो है, बात जो है अलग है। I remember, लेखक कहते हैं I remember, मैं याद करता हूँ, reading an account of some lions, कि कुछ शेर के बारे में कहीं एक रीडिंग जो किया गया था, उनके बारे में जो अध्ययन किया गया था कुछ, कुछ शेरों के बारे में, उसके, उसका मैंने अध्ययन किया, उसको मैंने देखा उन किताब को। Who were taken to a movie, कि एक बार की बात है शेर को खुश रखने के लिए मूवी ले जाया गया। Showing the successful depredation of lions, और किस प्रकार से एक शेर अच्छा से शिकार कर पाता है, इसका कहानी, इसका सक्सेसफुल स्टोरी कहिए, उस शेर को दिखाया गया। इन ए वाइल्ड स्टेट, जंगली जंग, जंगल में किस प्रकार से एक शेर सफलतापूर्वक शिकार करता, वह स्टोरी, वह कहानी उनको दिखाया गया। बट नन ऑफ देम, लेकिन कोई भी नहीं, गॉट एनी प्लेजर, लेकिन उसमें से कोई भी शेर खुश नहीं हो पाया। फ्रॉम द स्पेक्टेकल, उस तमाशा से। यानी एक बार की बात है, लेखक कहते हैं कि कैसे हम लोग जैसे मूवी सब देखकर खुश रह जाते हैं, इसी प्रकार से बाघ भी क्या खुश रह पाएगा, इसको जांचने के लिए एक बार प्रयोग किया गया और शेर को मूवी ले जाया गया और वहाँ पर शेर से ही संबंधित मूवी दिखाया गया, किस प्रकार से एक शेर सफलतापूर्वक दूसरे किसी जानवर को पर अटैक करके उसको कहीं दबोच लेता है। But none of them got any pleasure, कुछ शेर को जो ले गया था मूवी ले जाया गया था, उसके बारे में लेखक कहते बट नन ऑफ देम, उनमें से किसी भी शेर को गॉट एनी प्लेजर, कोई खुशी नहीं मिली फ्रॉम द स्पेक्टेकल, उस तमाशा से। Not only music, तब जब मान लीजिए कि आपके पास कोई सक्सेसफुल स्टोरी वाला मूवी दिखाया जाए तो आप में ऊर्जा का संचार हो जाता है, लेकिन उस बाघ से ही संबंधित सक्सेसफुल कोई शेर जो सक्सेसफुल तरीका से जंगल में शिकार किया उसका स्टोरी जब दिखाया जाता शेर को, तो उसको आराम से पागल करते रहता है, बैठा हुआ रहता शांत से, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। कुछ शेर को जो ले जाया गया था, तब शेर को जांचने के लिए म्यूजिक अच्छा अच्छा संगीत सुनाया गया, पोएट्री कविता सुनाया गया, साइंस विज्ञान की बात बताई गई, फुटबॉल दिया गया उसको, बेसबॉल खेलने के लिए दिया गया, एंड अल्कोहल, तब शेर को जो है शराब भी पिलाया गया। Afford no pleasure to animals, लेकिन जानवर को इन सब किसी चीजों से कोई खुशी नहीं मिली।
Our intelligence has therefore, लेखक कहते हैं कि हमारी बुद्धि ने इसी प्रकार सर्टेनली एनेबल्ड अस, हमारी बुद्धि ने हमें बनाया है to get a much greater variety of enjoyment. हमारी बुद्धि ऐसी है कि हम लोग विभिन्न प्रकार के एंजॉयमेंट, खुशी को ले पाते हैं। Then in is open to animals, जानवरों के मामले में, यानी जानवर को वह, यानी हम लोग मूवी देखकर, म्यूजिक सुनकर, इत्यादि फुटबॉल खेलकर जो आनंद ले पाते हैं वह जानवर को वह आनंद नहीं मिल पाएगा। But we have purchased this advantage, लेकिन यह सब जो लाभ हमें मिला है इन सबको हम लोगों ने प्राप्त किया है at the expense of a much greater liberty of to boredom. इन सब एक्सपीरियंस का अनुभव को हमने, अ, प्राप्त किया है एक्सपेंस करके, खर्च करके, of a much greater liberty, uh, to boredom. Boredom means होता है कि बोर होकर हम लोगों ने और अपने बोर हुए हैं इसके लिए लिबर्टी यानी अपनी आज़ादी को खोए हैं इन सब चीज़ों को प्राप्त करने के लिए। मतलब मूवी यदि आप देखकर आनंद लेते हैं तो मूवी बनाने के लिए बहुत सारे व्यक्ति को बोर होना पड़ता है, एक, अ, एक कई साल तक मेहनत करनी होती है। म्यूजिक गाने के लिए, म्यूजिक लिखने के लिए किसी को जो लिखता है उसको कई दिनों तक एकांत में बैठना पड़ना पड़ता, बोर होना पड़ता है। बट जानवर के साथ ऐसी बात नहीं है, वो आराम से सब दिन मजा से रहता है जंगल में। But I shall be told that told that it is neither numbers nor multiplicity, लेकिन लेखक कहते कि मैं यह कहूँगा कि, कि ना तो संख्या ना ही मल्टीप्लिटी, मल्टीप्लिसिटी ऑफ प्लेजर्स, ना तो खुशियों का बढ़ना, that make the glory of man, यह सब भव्यता नहीं, भव्य नहीं बना सकता, महान आदमी को महान नहीं बना सकता है। यानी आदमी को महान बनाने में ना तो खुशियों का जरूरी है, बहुत अधिक हाथ है, ना तो उनके संख्या का हाथ है। In it is his intellectual या उसकी बुद्धि एंड मोरल क्वालिटीज और उनकी न, उनका नैतिकता ही है जो उसे आगे तक ले जाता है। इट इज ऑब्वियस that यह स्पष्ट है, we know more than animals do, जितना जानवर जानता उससे अधिक हम लोग जानते हैं। And it is common to consider, consider this one of our advantage, advantages कि हम लोगों ने अधिक से अधिक लाभ प्राप्त किया है, कि यह हमारी बुद्धि है ही है कि हम लोग साइंस का आविष्कार कर लिए हैं, फाइटर प्लेन बना लिए हैं, जगुआर बना लिए हैं। Whether it is in fact an advantage may be doubted, लेकिन यह हमारा एडवांटेज जो है, यह सब जो भौतिक चीज हम लोग बनाए, यह इस पर संदेह भी किया जा सकता है, यानी यह हमको बोर कर देता है, यह हमारे जीवन को एक्सीडेंट तक ले जाता है, यह हमारे जीवन को कहिए कि विज्ञान ने हमारे जीवन को में यदि चमत्कारिता लाया है तो यह दुनिया को एक दिन खत्म की ओर भी ले जाएगा। बट एट एनी रेट, किसी भी त-, स्थिति में, it is something that distinguishes From the brutes लेकिन किसी भी स्थिति में हमारा बुद्धि बुद्धि ही ऐसी चीज है जो डिस्टिंग्विश करता है, हमें भिन्नता बताता है, हम लोगों को भिन्न करता है फ्रॉम the brutes जानवरों से। अब देखिए पैराग्राफ नंबर सेवन पढ़ते हैं। लेखक कहते हैं हैज सिविलाइजेशन टाउट अस, क्या सभ्यता ने हमें सिखाया है टू बी मोर फ्रेंडली, अधिक मित्रवत रहने के लिए, टुवर्ड्स वन अनदर, एक दूसरे के साथ। The answer is easy, उत्तर जो है आसान है कि हम लोग यानी जानवर अपने में मिलकर नहीं रह पाता, लेकिन हम लोग अपने एक मानव दूसरे से अच्छी तरीका से भावनात्मक रूप से जुड़ कर रह जाता है। तो क्या हमारी सभ्यता ने यह सिखाई है? तो लेखक कहते हैं इसका the answer is easy, उत्तर आसान है। रोबिन्स द इंग्लिश, रोबिन जो है इंग्लिश बर्ड है, इंग्लिश पक्षी है। Not the American species, या रोबिन जो है अमेरिका की पक्षी नहीं है। Peck an elderly robin to death, वह अपने माँ बाप को यानी बूढ़े जो रोबिन पक्षी होती है उसका बच्चा अपने बूढ़े माँ बाप को पैक करके चोंच मार मार के उसको मार देता है अपने माँ बाप को। वेयर एज मैन, जबकि आदमी का यदि बात कीजिएगा, the English not the American species, America का नहीं बल्कि इंग्लैंड का ही, gives give an elderly man, जबकि इंग्लैंड का ही व्यक्ति का यदि बात कीजिएगा तो वह अपने बूढ़े आदमी को देता है an old age pension, pension देता है। विद इन द हर्ड, हम लोग अपने समूह में, वी आर मोर फ्रेंडली, अपने समूह में, अपने मानवों के समूह में हम लोग मोर फ्रेंडली, अधिक मित्रवत होते हैं, to each other, each other एक दूसरे के साथ, यानी एक मानव दूसरे मानव के साथ बहुत ही मित्रवत रहता है। Than are many species of animals, ऐसा दूसरे जानवरों में नहीं होता, जानवरों के साथ ऐसा नहीं होता है। But in our attitude towards those outside the herd, लेकिन हम लोग अपने से आउटसाइड के हर्ड में, समूह में, जैसे मुर्गा का आप हत्या कर देते हैं, मवेशी का कर देते हैं। In spite of all that has been done by moralist, जैसा कि हम नैतिकवादी शिक्षक भी इतना सिखाते हैं कि हमें किसी भी जीव का हत्या नहीं करना चाहिए। एंड रिलीजियस टीचर, जो भी धर्म के शिक्षक हैं वो भी इतना सिखाते हैं, फिर भी आवर इमोशंस, हमारा जो इमोशन है, प्रवृत्ति है कि ये are as ferocious as those of any animal, जानवर के जैसा ही फेरोसस हो जाता है, भयानक हो जाता है, खतरनाक हो जाता है। दूसरे जानवर को हम आराम से काट देते हैं, मार देते हैं। हम हमारे अंदर उस जानवर को काटते समय, मारते समय कोई भी दया का चीज नहीं आता, दया नाम की चीज नहीं आती है। And our intelligence enables us, और हमारी बुद्धि जो एनेबल्स अस, हमें योग्य बनाता है, to give, give them a scope which is denied to even the most savage beast. लेकिन हमारी बुद्धि जो है वह हमें योग्य बनाता है कि जो भी सेवेज बीस्ट है, जंगली जीव है, जानवर है, उससे हमें अलग करता है। It may be hoped, ऐसा आशा किया जा सकता है, दो not very confidently.
कहिए कि पूरी तरीका से कॉन्फिडेंटली रूप से पूरे पूरे तरीके पूरी तरीका से कहिए कि कंफर्म रूप से that the more human attitude मानव का जो भी भावना है will in time come to prevail but so far the omens are not very propitious. कहते मानव को एक दूसरे के साथ जो है मतलब दूसरे जीव के साथ भी मानवता का ही भावना दिखाना चाहिए। ऑल these different elements जो भी दूसरे जो दूसरे तत्व हैं must be borne in mind हमारे दिमाग में यह बात भी आना चाहिए कि हमें दूसरे जीवों का भी सम्मान करना है। In considering what ideas have done most to help mankind हमें यह सोचना चाहिए कि what ideas कौन सा विचार हम लोग अपने में लाए have done most to help mankind जो मानवता को अधिक से अधिक मदद करे। The ideas विचार जो है with which we shall be concerned may be broadly divided हम लोग के अंदर जो भी विचार है उसको हम लोग broadly divided into two kinds दो भागों में खास करके बांट सकते हैं। Those that contribute to knowledge and technique यानी हम में एक तो नॉलेज है, ज्ञान सीखने की क्षमता है, और हम में कहिए कि टेक्निक भी है कोई चीज, कोई कार्य करने का। इन्हीं दो चीजों के कारण हम लोग आगे बढ़ पाते हैं। And and those that are concerned and those that are concerned with moral moral morals and politics और हमें मोरल्स नैतिकता भी रखना चाहिए, राजनीतिक रूप से भी कार्य करना चाहिए। I will treat first those मैं प्रथम दो यानी एजुकेशन को और कई नॉलेज को और टेक्निक जो है इन दोनों को that have to do with knowledge and technique हमें कोई भी कार्य इन्हीं दो से करना चाहिए, के हिसाब से करना चाहिए। नॉलेज अपने ज्ञान की मदद से और टेक्निक की मदद से। The most important and difficult steps सबसे महान कहिए कि और कठिन कदम were taken before the dawn of history जो इतिहास के उदय होने से पहले उठाया गया। At what stage language began वह यह है कि what at what stage language began भाषा का विकास किस समय हुआ is not known या नहीं जाना, या पता नहीं है भाषा का आविष्कार कब हुआ, भाषा कब से बोली जाने लगी, यह बात लेखक कहते मैं स्पष्ट नहीं बता सकता हूँ। But we may be pretty certain that लेकिन हम लोग इतना निश्चिंत हैं। It began very gradually कि भाषा का विकास जो है बहुत धीरे धीरे हुआ। विदाउट it बिना भाषा का it would very It would have been very difficult यह बहुत कठिन था to hand on from generation to generation एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक ले जाना, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक बातों को ले जाना बहुत कठिन था। The inventions and discoveries जो भी इन्वेंशन हुआ है, आविष्कार हुआ और डिस्क एंड डिस्कवरीज जो भी खोज हुआ है that were gradually made जो भी आविष्कार और खोज धीरे धीरे हुआ है, मानव ने किया है, उसको आगे तक ले जाना बहुत कठिन था बिना भाषा का। अनदर ग्रेट स्टेप दूसरी जो महान कदम है which may have come either before or after the beginning of language जो which may have come जो आया होगा बिफोर पहले और after the beginning of language यानी भाषा से पहले या after the beginning of after बाद बिगिनिंग ऑफ़ लैंग्वेज यानी भाषा की शुरुआत के समय में आया होगा या भाषा शुरू होने से पहले आया होगा, वह the utilization of fire वह आग का खोज था। I suppose that मैं मानता हूँ कि एट फ़र्स्ट पहली बार फायर वाज चीफली यूज्ड आग का प्रयोग किया जाता होगा to keep away wild beasts यानी जंगली जानवरों को कीप अवे दूर रखने के लिए वाइल our ancestor slept जब हमारे पूर्वज सोते होंगे। बट the warmth लेकिन गर्मी जो आग का है मस्ट have been found उससे निश्चित पता चला होगा आग के गर्मी के बारे में एग्रीएबल यानी आग की गर्मी के बारे में भी लोगों को तब पता चला होगा। देखिए लैंग्वेज यदि नहीं होता तो हम लोग बहुत आगे तक नहीं बढ़ पाते। लैंग्वेज जब भी आया तो पहले तो चिन्ह के माध्यम से लोगों ने लिखना शुरू किया। और जब लैंग्वेज आया तो उसके बाद लोग अपने भावना को, अपने मन के बातों को दूसरे तक आसानी से रख पाता था और इस प्रकार से हमारे पूर्वजों ने जो भी कार्य किया उसको वह साधारण भाषा में हम हमें या इस प्रकार से समझा दिया करते थे और हम लोग भी उनसे कम्युनिकेशन करते हुए सारी बातें सीख लेती थी, लेते थे। यह खूबियाँ जानवर में जबकि नहीं था। उसके बाद जब आग का आविष्कार हुआ, आग के आविष्कार होने से पहले तक हम लोग हम लोगों, हम लोग कच्चा मांस ही खाया करते थे, लेकिन जैसे ही आग आग देखिए, आग का प्रथम पहले जो है कहीं किस पर, किसी चीज़ पर घिसने के बाद आग लगा। मान लीजिए जंगल में कभी लकड़ी से लकड़ी घिसने के बाद आग लगा होगा, उसमें कुछ जानवर जो जल गया होगा, उसको कभी हमारे पूर्वजों ने खाया होगा और उसके बाद वह टेस्टी लगा होगा तो लोगों ने टेस्ट मतलब हमारे पूर्वजों ने खाना बनाने के लिए इससे सीख गया होगा। और देखिए, जब वह जंगल में आग लगा होगा तो उस आग से पकने के बाद जब जानवर डर से भागता होगा तो हमारे पूर्वजों को यह पता चला होगा कि आग के डर से जानवर भागता है। और जानवर भी डर गया होगा कि आग से पकते हैं हम तो मानव ने उस आग को एकत्रित करके रखने लगा, किसी चीज़ में जला जला के रखने लगा और जानवर भी उस आग के डर से भागने लगा। तो लोग जब भी सोते थे तो अपने आसपास आग जला के रख लेते थे। अब देखिए प्रिज्यूमली ऑन सम ओकेजन, कुछ अवसर पर, लेखक कहते कुछ अवसर पर ए चाइल्ड गॉट स्कोल्डेड, एक बच्चा को डांटा भी गया होगा, फॉर थ्रोइंग द मीट, क्योंकि बच्चा यदि मीट को फेंका होगा, मांस को फेंका होगा, इनटू द फायर, आग के पास, आग में। अब देखिए, आग के पास जब गर्मी का अनुभव मानव को होने लगा होगा तब अपने छोटे बच्चों को लेकर भी आग के पास बैठा होगा। और कभी बच्चा को जो कच्चा मांस, क्योंकि पहले कच्चा मांस ही खाता था, बच्चा को भी यदि दिया होगा, उस बच्चा ने यदि आग में फेंक दिया होगा तो बच्चा को डांटा भी होगा। और उस जब मांस को उस व्यक्ति ने उस आग से किसी प्रकार निकाला होगा तो तब तक निकालते निकालते पक गया होगा थोड़ा सा, और वह पकने के बाद अधिक ही स्वादिष्ट लगा होगा। तो उसके बाद लोग पका कर खाना शुरू कर दिया होगा। और इस प्रकार से आग का खोज और खाना बनाने का जो है कार्य चालू हो गया। But when it was taken out, लेकिन जब उस मांस को उस आग से निकाला गया होगा, it was found to be much better, वह मांस अच्छा लगा होगा। And so the long history of cookery began, और इस प्रकार से कुकरी जो है खाना बनाने का इतिहास जो है वह शुरू हुआ होगा। The taming of domestic animals, taming means पालना, ऑफ डोमेस्टिक एनिमल्स घरेलू जानवरों को पालने का जो सिलसिला था, स्पेशली द काउ, खास करके गाय, एंड द सीप और भेड़ जो है, must have been life much pleasant, आदमी के जीवन को बहुत अधिक प्लीजेंट बना दिया होगा, खुशनुमा बना दिया होगा, and more secure, and more secure, और आदमी, आदमी के जीवन को और अधिक सिक्योर बना दिया होगा, सुरक्षित बना दिया होगा जब आग का आविष्कार हुआ होगा। सम एंथ्रोपोलॉजिस्ट, कुछ जो मानव वैज्ञानिक सब हैं, have an attractive theory, theory वह बहुत ही आकर्षक एक थियोरी देते हैं। That the utility of domestic animals, की यूटिलिटी मीन्स उपयोगिता, ऑफ डोमेस्टिक एनिमल्स यानी घरेलू जानवरों का उपयोगिता जो है, वाई नॉट फोरसीन, पहले घरेलू जानवर भी पाला नहीं जाता होगा, लोग जानवर को भी नहीं पालता होगा। But the people attempted to tame, लेकिन लोगों ने प्रयास किया होगा, अटेम्प्ट किया होगा, प्रयास किया होगा टू टेम पालने का, what ever animal, जो भी जानवर, देयर रिलीजियन टाउट, जो उनके धर्म ने सिखाया होगा, देम टू वर्शिप, पूजा करने के लिए, यानी जिस लोग के धर्म में जिस जानवर का पूजा किया जाता होगा उसी जानवर का को वह पालना शुरू किया होगा। द ट्राइब्स that worshipped, अब देखिए जिस आदमी के धर्म ने सिखाया होगा लायंस यानी शेर का, क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल का पूजा करने के लिए वह आदमी उसी को पालने का भी प्रयास किया होगा। The tribes that worshipped lions, जिस जाति ने शेर को पालने का प्रयास किया होगा एंड क्रोकोडाइल्स घड़ियाल को कहिए मगरमच्छ को पालने का प्रयास किया होगा, क्योंकि उनके धर्म में उसी का पूजा होता होगा। डाइड आउट हुआ, मर गया होगा, क्योंकि उन जानवरों को जब पालने के लिए गया होगा मानव तो वह जानवर उसको मार दिया होगा, खा गया होगा। While those to whom the cow लेकिन जिस आदमी ने गाय का पूजा करता होगा, जो आदमी और the sheep भेड़ का वाज स्केर्ड एनिमल वह कहिए कि प्रोस्पेर्ड प्रोस्पेर्ड यानी वह आदमी भाग्यशाली बन गया होगा, क्योंकि वह उस जानवर से मांस भी प्राप्त करेगा अब और दूध भी प्राप्त करेगा। While those to whom I like this theory लेखक कहते हैं मैं इस थियरी को, इस सिद्धांत को पसंद करता हूँ। And in the entire absence of evidence जबकि इसमें एंटायर पूरी तरीका से अब्सेंस अनुपस्थित है एविडेंस यानी कोई इसका प्रमाण नहीं है, फिर भी इस थियरी पर मैं विश्वास करता हूँ। फॉर और अगेंस्ट it इस थियरी के इस एक सिद्धांत के ना तो विरुद्ध में कोई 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 एविडेंस है, सबूत है, ना तो इसके सपोर्ट में। I feel a liberty to play with it लेकिन इस सिद्धांत को मानने पर मैं मानने में विश्वास करता हूँ। इवन मोर इम्पोर्टेंट यहाँ तक कि अधिक महत्वपूर्ण जो है than the domestication of animals जानवरों के पालने का जो महत्वपूर्ण कार्य था was the invention of agriculture उससे यानी उससे जानवरों से को पालने से भी अधिक महत्वपूर्ण कार्य इन्वेंशन ऑफ एग्रीकल्चर था, यानी खेती का आविष्कार था which however introduced blood thirsty practice into religion जो धर्म में खूनी प्रथा को लाया that lasted for many century कई शताब्दी तक, यानी बारिश नहीं होती थी तो लोगों को, लोग अपने बच्चों का बलि दिया करता था। ऐसा लोग का सोच था कि fertility rites tended to involve human sacrifice कि फर्टिलिटी के लिए, उपजा के लिए ह्यूमन मानव का बलिदान देना जरूरी है। एंड कैनिबलिज्म मोलोच, ऐसा कहा जाता था कि कृषि का देवता मोलोच जो है उसको would not help the corn वह अनाज को बढ़ने में मदद नहीं करेगा to grow unless he was allowed to feast on the blood of children जब तक बच्चा का ब्लड नहीं दिया जाएगा खून नहीं दिया जाएगा, तब तक मोलोच देवता जो कृषि का है वह अनाज नहीं उपजने देगा। A similar opinion was adopted by the evangelicals of Manchester Manchester के इवेंजलिकल्स जो जगह है, वहां पर भी इसी प्रकार जो औद्योगिक शहर था, वहां पर भी इसी प्रकार का विश्वास हुआ। In the early days of industrialism औद्योगिक युग के शुरुआत में when they kept six year old children working twelve to fourteen hours a day जब वह छह से चौदह बरस के बच्चा को, छह बरस के बच्चा को चौदह बारह से चौदह घंटा तक काम कराता था, यानी वहां भी ऐसा सोच था कि बच्चा को जितना छोटा बच्चा कार्य करेगा, उतना प्रगति होगी।
इन कंडीशंस that caused, इस स्थिति के कारण most of them to die, बहुत अधिक बच्चे मर जाते थे। It has now been discovered, अब यह पता चल गया दैट ग्रेन विल ग्रो, अब हमें पता चल गया कि अनाज बढ़ेगा। And cotton goods can be manufactured, और कॉटन का चीज सामान भी मैन्युफैक्चर किया जाएगा, यानी कंपनी भी चल सकेगी। Without being watered by the blood of infants, शिशु का बलि दिए बिना, यानी अनाज उगाने के लिए भी अब शिशु का बलि नहीं देना पड़ेगा और, अ, फैक्ट्री चलाने के लिए भी बलि नहीं देना पड़ेगा। अब हम लोग विज्ञान के युग में जान गए हैं। In the case of grain the discovery took thousands of years, अनाज के उत्पादन में हजारों साल हमें लगा। In the case of cotton goods, जबकि औद्योगिक विकास करने में हार्डली अ सेंचुरी, कुछ शताब्दी में ही हम लोग कर लिए, उद्योग स्थापित कर लिए। So perhaps there is some evidence of progress in the world, so perhaps there is some evidence, क्योंकि कुछ औद्योगिक युग सबका कुछ एविडेंस भी, सबूत भी हमारे पास है अभी। The last of the great prehistoric invention, history से भी पहले का जो कुछ इन्वेंशन है, आविष्कार है, वह the art of writing, वह लेखन का कला था। यानी लिखने के कारण भाषा जब हम लोग सीखे तो उसके बाद लेखन का कला था, जिसके कारण और अधिक हम लोग, अ, मतलब किताब के साइज में लिख के अपने आने वाले जनरेशन के लिए कुछ छोड़ के जाते थे, और हमारे पूर्वज जो भी लिख के जाते थे उनसे हम लोग सीखने लगे। Which was indeed a prerequisite of history, जिसके कारण इतिहास बनने लगा। राइटिंग लाइक अ स्पीच, भाषण डेवलप्ड ग्रेजुअली, धीरे धीरे विकास हुआ। And in the form of picture design, पहले जो है हम लोग बात डिजाइन से, पिक्चर से तस्वीर खींचकर करते थे, चित्र के माध्यम से, टू कन्वे अ मैसेज, अपना समाचार दूसरे के पास पहुंचाने के लिए। It was probably as old as a speech, भाषण से भी, भाषा से भी पहले चित्र से ही हम लोग बात करते थे। But from picture to syllable writing, और तब हम लोग लिखना भी चित्र के माध्यम से शुरू किए। Then and.